ये बात है साल 2021 की जब टाटा मोटर्स ने हाइप बना रखी थी कि भाई अमारी नई गाड़ी लेंड रोवर के प्लैटफरम पे बनने वाली है लेकिन असल में टाटा मोटर्स पूरी की पूरी लेंड रोवर फ्री लेंडर को ही रिबैच करके लांच करने वाले थे लेकिन क्योंकि इससे लेंड रोवर की गुडविल पे अफेक्ट पड़ता है इसलिए उन्हेंने केवल इस गाड़ी के प्लैटफरम को यूज किया और फिर लांच होई हमारी टाटा हैरियर और टाटा हैरियर कितनी बड़ी सकसेज है ये बात तो हम सभी जानते हैं